नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS और मैं हूं आपके साथ नेहा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को अचानक तीनों कृषि कानून को वापस लेने का ऐलान कर दिया। इसके बाद अब पंजाब में किसानों की नाराजगी झेल रही बीजेपी के लिए चुनावी समीकरणों में भी बदलाव हो सकते हैं। अटकलें यह भी है कि बीजेपी अपनी पुरानी सहयोगी शिरोमणि अकाली दल के साथ एक बार फिर से गठबंधन कर सकती है, क्योंकि दोनों के बीच रिश्ते टूटने की वजह यानी कृषि कानून ही अब वापस लिए जा चुके हैं। ऐसे में पंजाब में नए नए प्रयोग करके अपनी पकड़ बनाए रखने की कोशिश में जुटी कांग्रेस की टेंशन एक बार फिर से बढ़ती नजर आ रही है, क्योंकि इस बार पार्टी की पारी संभालने के लिए कैप्टन यानी अमरिंदर सिंह भी नहीं है, बल्कि वह बीजेपी से गठबंधन के संकेत पहले ही दे चुके हैं। ऐसे में कांग्रेस ने फिलहाल राज्य में वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपना ली है। सीएम चरणजीत सिंह चन्नी, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू, कैबिनेट मंत्री सुखजिंदर सिंह रंधावा और प्रगट सिंह सहित कई कांग्रेसियों ने कृषि कानूनों को वापस लिए जाने को किसानों की जीत बताया। हालांकि इंडियन एक्सप्रेस की खबर के मुताबिक पार्टी में अंदर खाने यह चर्चा भी जोरों पर है कि भले ही बीजेपी ने उत्तर प्रदेश चुनावों को नजर में रखते हुए यह फैसला लिया हो, लेकिन गुरु पर्व के पावन दिन यह घोषणा करना अपने आप में यह संदेश है कि बीजेपी पंजाब की जनता की नाराजगी को भी दूर करना चाहती है। एक कांग्रेसी नेता के मुताबिक फिलहाल हमें भरोसा है कि यह फैसला हमारे लिए नुकसानदेह नहीं होगा, लेकिन हमें कुछ समय रुककर यह देखना होगा कि पंजाब की जनता इसको लेकर क्या प्रतिक्रिया देती है। पंजाबी <clears throat> प्रतिक्रियाशील मतदाता है, देखते हैं कांग्रेस पहले ही कैप्टन अमरिंदर सिंह पर नजर रखे हुए है, जिन्होंने हाल ही में अपनी नई पार्टी का ऐलान किया था और यह भी कहा है कि वह अगले चुनावों में बीजेपी का साथ देंगे। अब कांग्रेस में अंदर खाने में यह चिंता बढ़ गई है कि अगर akali dal और बीजेपी फिर से साथ आ जाते हैं तो यह कांग्रेस के लिए अच्छे संकेत नहीं होंगे, खास तौर पर शहरी सीटों पर। एक नेता ने कहा, शहरी सीटों पर जहां व्यापारी किसानों के आंदोलन से नाराज है, वहां अकाल और बीजेपी के फिर से गठबंधन का कांग्रेस पर असर पड़ सकता है। उन्होंने यह भी कहा कि इसमें राज्य में जट सिखों का भी ध्रुवीकरण हो सकता है, क्योंकि कांग्रेस ने हाल ही में एक एस एस एससी समुदाय के नेता को मुख्यमंत्री बनाया है। shiromani akali dal के चीफ sukhbir singh badal ने शुक्रवार को यह साफ कहा कि वह बीजेपी से किसी भी कीमत पर गठबंधन नहीं करेंगे, लेकिन कांग्रेस ऐसा मानने को तैयार ही नहीं है। कांग्रेस का मानना है कि दोनों दल कृषि कानून के मुद्दे पर ही अलग हुए थे और अब यह मसला सुलझ गया है, इसलिए बीजेपी और akali dal कभी भी एक साथ आ सकते हैं, इसमें अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है। ऐसी और खबरों के लिए बने रहिए SPN9NEWS के साथ। धन्यवाद।